Welcome to my channel. तो चलिए हम फ्रैक्शन का class six N C E R T solution exercise seven point one का क्वेश्चन नंबर अभी फाइव करेंगे। इसके पहले हमने वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर कर लिया था। क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव दोनों सेम ही है, बस थोड़ा सा यहाँ पे आपका अंक चेंज कर दिया गया है। तो देखिए सवाल क्या है, what fraction of an hour is forty minutes, यानी कि हम एक घंटे में फोर्टी मिनट्स का फ्रैक्शन क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सपोज मान लीजिए हमने सो अगर मान लीजिए हमने यहाँ फोर्टी मिनट्स को फोर्टी मिनट्स कर दिया अपॉन यहाँ पे एन आवर यानी कि एक घंटा वन आवर कर दिया, तो क्या ये इक्वेशन सही है? जब हमने इसके पहले जो वीडियो बनाया था हमने इस तरह से किया था। तो अगर देखिए मान लीजिए अगर हम फ्रैक्शन कर रहे हैं तो ऊपर और नीचे की जो हमारा जो संख्या होता है वो इक्वल होना चाहिए। अगर हम होल पार्ट देखें तो वो बिल्कुल इक्वल होना चाहिए। जैसे यहाँ पे मिनट दे रखा है और यहाँ पे आवर दे रखा है। सो हमने इसके पहले जो बनाया था सम फोर नंबर, उसमें भी मैंने ये चीज़ आपको बताया था कि अगर वन डे दे रहा है, ट्वेंटी फोर आवर्स दे रहा है और क्या था सिक्सटी मिनट्स कुछ थे, तो वो जो था एक जैसा नहीं था। तो अगर सेम नहीं होगा तो हमें इसको सेम करने के लिए क्या करना होगा, तो ये इक्वेशन हमारा रॉन्ग है। तो हम इस तरह से इसको मिनट में चेंज करेंगे। तो वन आवर अगर है तो one hour is equal to sixty minutes हो जाता है, ये हो गया आपका। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे वन आवर सिक्सटी मिनट, तो ये हमारा आंसर ये हो सकता है फोर्टी अपॉन सिक्सटी मिनट, यहाँ भी मिनट। अब ये देखिए हमारा ऊपर नीचे दोनों मिनट हो चुका है। अगर ये दोनों सेम मिल रहा है मिनट और मिनट, तो हम इसको कट करके ये कर सकते हैं कि फोर्टी अपॉन सिक्सटी, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगर आप इसको सिंप्लीफाई करना चाहते हैं, सिंप्लीफाई करने के लिए क्या कर सकते हैं, अगर ये फोर्टी अपॉन सिक्सटी है, हम ये जीरो जीरो को कैंसिल कर देंगे, हमारा फोर और सिक्स हो जाएगा, तो ये हमारा टू हो जाएगा और ये हमारा थ्री हो जाएगा। नाउ हमारा आंसर टू बाई थ्री हो जाएगा। तो अगर हम देखें कि हमने चालीस मिनट अगर हमने वो फ्रैक्शन किया एक घंटे में से चालीस मिनट का, तो हमारा आंसर क्या है टू बाई थ्री आया। सपोज मान लीजिए कि आपको कोई जैसे किसी काम को आप करने के लिए सिक्सटी मिनट दिया जा रहा है किसी भी चीज़, या फिर आप पेपर एग्जाम का दे रहे हो उसमें सिक्सटी मिनट आपको बोला जा रहा है, उसमें आपने पेपर अपने फोर्टी मिनट्स में सॉल्व कर दिए, तो ये आप कह सकते हो कि मैंने इतना समय अपने पेपर को करने में बचाया। तो ये भी आपका आंसर हो सकता है और ये भी आंसर हो सकता है। तो इस तरह से हमारा फाइव नंबर जो सम था वो हो गया, जिसका आंसर फोर्टी अपॉन सिक्सटी या टू अपॉन थ्री दोनों ही हो सकता है। सो I hope so आपको अच्छे समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे कमेंट छोड़ दें। तब तक के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye and thank you.